हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम, जय श्री महाकाल। तो कैसे हो दोस्तों आप सभी? आप सभी को राधे राधे। तो दोस्तों अगर आप सभी बहुत अच्छे होंगे, ईश्वर की कृपा अगर आपके ऊपर होगी तो कमेंट सेक्शन में राधे राधे या जय श्री कृष्णा लिखना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी बहुत ही ख़ास और बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो चलिए हम आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एकदम से आपकी चौखट पर कौन सी खुशखबरी आने वाली है और आखिर कौन सी खुशखबरी आपके दरवाजे पर दस्तक देने वाली है। तो यही हम बात करेंगे कि आपकी चौखट पर कौन सी खुशखबरी दस्तक देगी। चलिए शुरुआत करेंगे। वीडियो बहुत ही खास है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर के। आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कुछ खास और कुछ महत्वपूर्ण। जी हाँ, स्क्रीन पर देखिए आपको दो नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे, फर्स्ट और सेकंड। दोनों नंबर में से जो भी नंबर आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, आपको अच्छा लग रहा हो, आपको पसंद आ रहा हो, उसे जल्दी से चूज़ कर लें। उसके बाद हम देखेंगे क्या लिखा है आपकी किस्मत में, किस तरह से खुशखबरी आपके दरवाजे पर दस्तक देने वाली है, आखिर क्या होने वाला है, किस तरह से जीवन में आप आगे बढ़ने वाले हैं, किस तरह की घटनाएं क्रिएट होने वाली, किस तरह की कंडीशंस क्रिएट होने वाली, किस तरह के बदलाव होने वाले हैं, हम सब कुछ समझेंगे। तो वीडियो बहुत ही खास है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देख लेते हैं कार्ड्स क्या कह रहे हैं और ईश्वर की तरफ से क्या संकेत है, Tarot कार्ड्स की तरफ से आपके लिए क्या कुछ गुड न्यूज़ है। स्टार्टिंग करते हैं दोस्तों जल्दी से वीडियो की। फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है उनके लिए देख लेते हैं। पहला नंबर जिन्होंने चूज़ करा है कि आखिर आपके लिए क्या कहना चाहते हैं Tarot कार्ड, यूनिवर्स की तरफ से क्या संकेत है। बहुत जल्दी जीवन में बदलाव महसूस करेंगे, बहुत जल्दी चेंजेस फील होगा लाइफ में। और इसी बीच देखिए सकारात्मकता की वजह से आपकी सोच में भी बदलाव होगा। जिन लोगों के साथ विवाद है उन्हें आपसे सामंजस्य से आप सुलझाएंगे। फ्रेंड्स की मदद मिलेगी, सुझाव मिलेंगे जिन पर आप ध्यान देंगे। पॉजिटिव लोगों के साथ आप जुड़ेंगे और अपने जीवन के लिए फोकस बढ़ाएंगे। करियर में बहुत सारे अवसर मिलेंगे, जिस वजह से जो आपकी आर्थिक परिस्थिति है उसमें आपको सुधार भी नज़र आएगा। जब तक किसी काम की पूरी जानकारी आपको नहीं मिले, जब तक कोई निर्णय लेने से आप बचें। आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए खुद में आप जरूरी बदलाव करें। दूसरों की बातों पर तुरंत विश्वास ना करें। जब तक दुविधा दूर नहीं होती तब तक नई जिम्मेदारियों को स्वीकार बिल्कुल ना करें।
पार्टनर के लिए थोड़ा सा आप ध्यान रखें, चिंताएँ बढ़ेगी और व्यक्तिगत जीवन में भी बदलाव करने के लिए सोच विचार के बाद ही आप आगे बढ़े। जिस व्यक्ति के साथ बातचीत करना चाहते हैं उनके सामने अपनी भावनाओं को प्रकट करें, क्योंकि यही सही समय है उनके सामने अपनी भावनाओं को प्रकट करने का, अन्यथा बाद में समय निकल जाएगा, फिर आप नहीं बोल पाएंगे। और आपको उस व्यक्ति से मदद भी मिलेगी, एक दूसरे के साथ आपके संबंध सुधरेंगे, चिंताएं आपकी खत्म होंगी, जिम्मेदारियों पर आप ध्यान देंगे और जीवन में आप अपने करियर पर फोकस कर पाएंगे। एक बार अगर आप अपने दिल की बात जिस बंदे को बोलना चाहते हैं उसको बोल देंगे तो। अभी तक जो भी कोशिशें आपने करी हैं, जो भी कार्य आपने करे, फिलहाल तय किए गए लक्ष्य पर अगर आप ध्यान देंगे, आपके स्वभाव और व्यक्तित्व में बदलाव करने के बाद ही लक्ष्य पूरा होगा। परिवार में सभी की मदद नहीं मिल पाएगी, इस बात का ध्यान रखें, लेकिन जिनकी भी मदद मिलेगी वो ट्रूली होगी, सही होगी, तो बस उन पर फोकस करें, अपने अनुभव का इस्तेमाल करें, आलोचनाओं पर ध्यान ना दें, कंसंट्रेशन रखें, फोकस बनाए रखें। पुराने विवाद खत्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं, आप अपने नियम और उसूलों पर समझौता फिलहाल नहीं कर पाएंगे। समय आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है, लोगों से मिलने वाली प्रशंसा की वजह से खुद के लिए विश्वास बना रहेगा। जिन लोगों से मदद प्राप्त हो रही है उनके लिए आप आभारी रहें और उनकी ज़रूरत के समय मदद जरूर करें। व्यक्तिगत जीवन में सही गलत का फैसला करते समय तकलीफें बढ़ सकती है, तो काम पर ध्यान दें, साथ में अपनी सोच को सकारात्मक बनाए रखें। परिवार के किसी व्यक्ति का सहयोग मिल सकता है, छोटी-छोटी बातों में आ रहे बदलाव की वजह से आगे लाभ भी मिलेगा। इच्छा शक्ति के बल पर कुछ काफ़ी कुछ मिला है आपको। वर्तमान में भी इच्छा शक्ति के जरिए आपके काफ़ी कार्य पूरे होंगे। गलत बातों पर ध्यान देने से आपकी दिक्कतें बढ़ेगी। किन कामों के लिए आगे बढ़ना और किन कामों को छोड़ना है, ये बातें आपको समझनी होगी और दूसरों के सुझावों पर आपको ध्यान देना होगा।
नंबर फर्स्ट चूज करा है उनके लिए देख लेते हैं कि आखिर क्या कहना चाहते हैं टैरो कार्ड्स, यूनिवर्स आपके लिए क्या कहना चाहते हैं, आखिर क्या लिखा है आपकी किस्मत में, किस तरह की कंडीशंस आपके लिए क्रिएट हो रही है, आप क्या गलतियां कर रहे हैं और क्या आपको नहीं करना चाहिए। सबसे पहले तो इतना बता दें आपको दोस्तों कि आप कोई नई शुरुआत करना चाहते हैं लेकिन थोड़ा सा डर रहे हैं। कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं, कुछ माइंड में नए नए ख्यालात आ रहे हैं, काफ़ी समय से आप उस चीज़ पर फोकस भी कर रहे हैं, वर्क करना भी चाहते हैं, लेकिन थोड़ा रिस्क लेने से डर रहे हैं। तो देखिए, रिस्क लेने से घबराएं नहीं, रिस्क लेने से डरे नहीं, क्योंकि रिस्क हर फील्ड में है। मुश्किलों के पार ही आपको सफलता नज़र आएगी। आपको रिस्क लेना होगा, जीवन में आगे बढ़ना होगा। जिस सेक्टर में आपको इंटरेस्ट आ रहा है, जिस सेक्टर में आपको अच्छा लग रहा है काम करना, आपको खुशी मिल रही है जहाँ काम करके। देखिए, वर्क ऐसा होना चाहिए कि वहाँ जाने की हमारी इच्छा हो और वहाँ से आने का हमारा मन ही ना हो, ऐसा वर्क प्लेस होना चाहिए। लेकिन फ़िलहाल अगर ऐसी कंडीशन हो रही है कि हमारे काम पे जाने की इच्छा ही नहीं होती है, वहाँ हमें बोरियत लगता है, हमें समझ में ही नहीं आता हम क्या करें क्या नहीं करें, मजबूरी वश हम काम कर रहे हैं, तो उस काम में जितनी आपको सैलरी मिल रही है आप सिर्फ लाइफ टाइम तक उतने ही रहोगे और वहीं तक रहोगे जो अभी फ़िलहाल आपकी कंडीशन है। तो वर्क ऐसा करो, काम ऐसा चूज़ करो जिसमें आपको अच्छा फील हो, इंटरेस्ट आए, मज़ा आए, आप जीवन में हमेशा आगे बढ़ोगे और सफलता इस हद तक आपके पास रहेगी कि आप सोच भी नहीं पाओगे। तो फिलहाल अगर कोई नए कार्य की शुरुआत करना चाहते हो तो उसके लिए बहुत अच्छा समय है। खुशखबरी भी आपका इंतज़ार कर रही है जो काफ़ी समय से आपके करीब आने की सोच रही थी लेकिन फ़िलहाल नहीं हो पाया है। तो कहीं ना कहीं इतना ध्यान रखिएगा दोस्तों कि कोई खुशखबरी है जो आपके जीवन में अगले सात दिनों में प्रवेश करेगी और अगले सात दिनों में आपके जीवन के, आपके माइंड के काफ़ी सवालों के जवाब आपको मिलने वाले, जो फ़िलहाल जो कन्फ्यूजन्स चल रहे हैं माइंड में, जो टेंशन्स चल रहे हैं, जो प्रॉब्लम चल रही है दिमाग में कि कैसे क्या होगा, किस तरह से आगे बढ़ेंगे, किस तरह से कंडीशंस आगे क्रिएट होगी, हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, सारे सवालों के जवाब आपको आगे मिलने वाले हैं। तो अगले सात दिन के लिए सिर्फ इतना करना है कि प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ अपने मंदिर के सामने आपको करना है। प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके साथ ही आपको जीवन में हमेशा आगे बढ़ने पर ध्यान देना है। इस बीच एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, हनुमान चालीसा का पाठ करने के साथ ही आपको यह भी देखना है कि ईश्वर के प्रति आपकी सच्ची श्रद्धा और सच्ची आस्था होनी चाहिए, है ना। तो हनुमान जी का पाठ करें, अगले सात दिन कंटिन्यू हो सके तो इक्कीस दिन तक करें, बहुत अच्छी बात है। और पीने के परिंदे के यहाँ शाम के समय दीपक जरूर लगाएं और शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जरूर लगाएं और शनिवार के ही दिन सुबह दूध, जल में हल्का सा दूध मिला करके पीपल के पेड़ पर चढ़ा दें। आपकी जो भी मनोकामना है अगले सात दिनों में जरूर पूरी होगी और आप जीवन में जरूर आगे बढ़ेंगे। समय इंसान को सफल नहीं बनाता दोस्तों, समय का सही इस्तेमाल करना इंसान को सफल बनाता। अगर आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, लाइफ में कुछ हासिल करना चाहते हैं, तो आपको समय का सही इस्तेमाल करना आना चाहिए। अगर आप फालतू की गतिविधियों में अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं, जैसे कि कहीं आने जाने में, उठने बैठने में, या फिर मौज मस्ती में, दोस्तों के साथ ऐसे ही घूमने में अगर अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं, तो ये आपके समय की बहुत बड़ी बर्बादी, आपसे बड़ा मूर्ख, आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं होगा जो फिलहाल वर्तमान में जहां अपनी कंडीशन कमाने की, जहां अपनी कंडीशन अपने आप को ऊंचा उठाने की, जहाँ अपनी कंडीशन अपने फ्यूचर को बनाने की, वहाँ आप अपना समय व्यर्थ कर रहे हो। उन लोगों से पूछो जो लोग आज ऊंचे मुकाम पर बैठे हैं कि उन्होंने कितना संघर्ष करा अपने ज़िंदगी में, ठीक है ना। एक अपने बलबूते पर जो हम अपने जीवन में हासिल करते हैं उसकी बात ही अलग होती है, और एक पेरेंट्स की जो संपत्ति पर जो आप अधिकार जताते हैं वो एक गलत चीज़ है। एक इंसान को खुद अपने दम पर खड़ा होकर के हर चीज़ को पाने की कोशिश करनी चाहिए। देखिए, गरीब पैदा होना हमारी मजबूरी थी, लेकिन अब हम अब हम जीवन में कुछ ऐसा करेंगे कि हमारे परिवार को, हमारे पेरेंट्स को गरीब नहीं रहना पड़ेगा। हम भले दाल रोटी खाएंगे, मिडिल क्लास में रहेंगे, लेकिन सुकून की खाएंगे। होता क्या है कभी-कभी कि जब कंडीशंस हमारी ख़राब होती है तो वो चारों तरफ से होती है और चारों तरफ से हम परेशान हो जाते हैं, घिर जाते हैं। हमें समझ में नहीं आता है कि हम कहाँ से कैसे क्या निकलें, सही क्या है गलत क्या है, मतलब ये सारी चीज़ें हमें परेशान करती है, सारी चीज़ें हमें टेंशन देती है ना। तो इसलिए हमें सिर्फ इतना सोचना है कि हमें जीवन में हमेशा सही कार्य सही समय पर करना है, सही कंडीशंस को क्रिएट करना है लाइफ में। पक्ष हमारा सही होना चाहिए, हमारा मार्ग सही होना चाहिए। धर्म के रास्ते पर चलते हुए, ईमानदारी के साथ चलते हुए, बिना छल झूठ कपट के जीवन में ईमानदारी के साथ अगर आप कार्य करेंगे तो आप ज़रूर सक्सेस होंगे। आप कभी भी ऐसा नहीं होगा आपके जीवन में कि आपको कोई प्रॉब्लम आई है। देखिए, जो इंसान ईमानदारी से कार्य कर रहा है, जो मेहनत कर रहा है, खुशी उसके पीछे पीछे दौड़ती है, उसके कर्मों के फल उसके पीछे पीछे दौड़ते हैं और वो जीवन में हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं। बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना और जीवन में हमेशा खुशियाँ ही खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में होगी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम समझ लेते हैं कि टेरो कार्ड आखिर आपको और क्या कहना चाहते हैं। देखिए, मौन सबसे अच्छा उत्तर है किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो आपके शब्दों के महत्व को नहीं समझ रहा। अगर आप अपना पक्ष समझाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन कोई समझ नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा विवादित तूल पकड़ लिया है, मामला बहुत ज़्यादा विवादित हो चुका है, तो कहीं ना कहीं आपको सिर्फ इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको समय रहते अपनी बात को समझाने के लिए मौन रहना है। अगर आप मौन रह लिए तो आप जीवन में ध्यान रखेंगे कि इससे अच्छा जवाब उस इंसान को कभी मिल ही नहीं सकता, क्योंकि समय जब न्याय करता है तब गवाहों की ज़रूरत नहीं पड़ती। यानी कि जब समय उस इंसान को बताएगा, आपकी उपलब्धियों को बताएगा, आपकी ऊंचाइयों को जब बताएगा, तो जो इंसान आज आपके विपक्ष में खड़ा है वो कल आपके पक्ष में खड़ा हुआ आपको दिखाई देगा। तो रिलैक्स रहे, खुश रहें, आगे बढ़े।
चलिए सेकंड नंबर की बात करते हैं, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है आपके लिए देख लेते हैं आखिर क्या कहना चाहते हैं टेरो कार्ड्स, आखिर क्या लिखा है आपकी किस्मत में, किस तरह की कंडीशंस क्रिएट होने वाली और आखिर क्या कुछ मामला है आपके दरवाजे पर, कौन दस्तक देने वाला, कौन सी खुशखबरी आपके दरवाजे पर आने वाली। कार्ड्स ओपन हुए जो यही बता रहे हैं कि बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आने वाली है, बहुत जल्दी राधा और कृष्ण का मेल होने वाला है, बहुत जल्दी वैवाहिक जीवन में आप बंधने वाले हो या बहुत जल्दी किसी रिश्ते में आप बंधने वाले हो। कोई भी रिश्ता हुआ, फ्रेंड सर्कल में हुआ या लविंग लाइफ में हुआ या आप मौसी बनने वाले हो, बुआ या मामा, कुछ भी हो, लेकिन कहीं से आप किसी रिश्ते में बंधने वाले हो। ये रिश्ता आपके बहुत काम आने वाला है, बहुत जल्दी जीवन में प्रोग्रेस करने वाले हैं और आगे जा कर के जिनसे अभी फ़िलहाल आपका रिश्ता बनने वाला उनसे बाउंडिंग अच्छी रहेगी, क्लोज रिलेशनशिप रहेगी आपकी और काफ़ी अच्छा माहौल भी आगे जा कर के इनके साथ क्रिएट होगा, काफ़ी अच्छा रिलेशन क्रिएट होगा और बहुत लॉन्ग टाइम तक चलेगा रिलेशन। तो बिल्कुल लोड ना ले, टेंशन ना ले, रिलैक्स रहें, जीवन में आगे बढ़ें, हमेशा कंसंट्रेशन अपने माइंड पर रखें और जो होता है अच्छे के लिए होता है, बस इस बात पर ध्यान दें। ईश्वर की पूरी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी, आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, ज़्यादा लोड नहीं लेना है। समय पूरी तरह से आपके पक्ष में दिखाई दे रहा है, पूरी तरह से आपके जीवन में हमेशा आ, जो भी चीज़ कंसंट्रेशन है, इन चीज़ों की जो कमी है वो अब सुधरने वाली, पॉजिटिविटी की कमी थी, पॉजिटिविटी में अब सुधार आने वाला है। लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपके हो रही है जो कि आपको फ़िलहाल सही नहीं लग रही, लेकिन फिर भी हो रही है, लेकिन अब उनमें बदलाव बहुत जल्दी आने वाला और बहुत जल्दी आप चेंजेस करने वाले। तो बिल्कुल रिलैक्स रहें, टेंशन फ्री रहें। अब जो होगा ईश्वर की कृपा से होगा और हो जाएगा। हमें बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। फ़िलहाल हमें सिर्फ मेहनत पर ध्यान देना है, कंसंट्रेशन करना है। जितनी ज़्यादा हम मेहनत करेंगे उतने अच्छे परिणाम हमको मिलेंगे। तो मेहनत करें, कंसंट्रेशन बनाए रखें और जो होता है अच्छे के लिए होता है, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। समय की कृपा आपके ऊपर होने वाली है, समय पूरी तरह से आपके पक्ष में है, तो जैसा भी हो आप समय का पूरी तरह से यूज़ करें। और हमेशा यही ध्यान रखिए दोस्तों कि देखिए गलत निर्णय की वजह से आपका बड़ा नुकसान हो सकता है, इसलिए जल्दबाजी में कोई निर्णय लेने से आपको बचना है। पैसों के महत्व देंगे जिससे रिलेशनशिप बिगड़ेगी, तो पैसों को महत्व नहीं देना, अपनी क्षमता के अनुसार लोगों की मदद करें। जिन बातों में आपको सुधार नज़र आ रहा है उन पर ध्यान दें, आत्मविश्वास बढ़ाने की कोशिश करें। किसी के साथ बातचीत करते समय उनके आत्मविश्वास को ठेस ना पहुंचे, इस बात का ध्यान रखें। स्टॉक मार्केट से जुड़े लोगों को निवेश के भी फायदे होने वाले हैं। हालात का अवलोकन करें, जीवन में बदलाव करें। भावनाओं से अधिक विचारों को महत्व देंगे आप, जिससे कि कई लोग दुखी होंगे।
अपने पुराने अनुभव को ठीक करें, अपना व्यक्तिगत दायरा बढ़ाएं, नए अनुभव लें, लोगों से मदद आपको मिलेगी, आपका प्रभाव बढ़ेगा, किसी बड़े व्यक्ति का साथ मिलेगा जो आपके करियर को नई दिशा देगा। अपने जीवन में डिसिप्लिन बनाने की कोशिश करें, आपकी अपेक्षाओं का बोझ करीबी लोगों पर ना बने, इस बात का ध्यान रखें। आपकी कटुता की वजह से लोग नाराज़ होंगे। व्यक्तिगत संबंधों पर भी ध्यान दें, लालच से बचें वरना गलत काम की ओर आप कंसंट्रेशन रहेगा। जिन कामों में फ़िलहाल आपको ज़्यादा बदलाव नज़र नहीं आ रहा, उन कामों को वैसा के वैसा रहने दें। हमें बहुत ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जो चल रहा है वो ठीक है, जो नहीं चल रहा है वो ईश्वर की कृपा से सही हो जाएगा। बाकी आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
लेते हैं क्या कह रहे हैं ईश्वर, क्या कह रहे हैं टेरो कार्ड्स, क्या लिखा है आखिर आपकी किस्मत में, किस तरह की कंडीशंस आपके जीवन में क्रिएट होने वाली है, क्या कुछ कह रहे हैं ईश्वर, समझ लेते हैं कि जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है, सबसे पहले तो भैया आपको बहुत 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 बधाइयाँ, लख लख बधाइयाँ, क्योंकि अब आपके जीवन में एक नया मोड़ आने वाला है। जी हाँ, लविंग लाइफ। जी हाँ, इससे रिलेटेड कोई गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली, कोई जीवन साथी या यूँ कहें कोई पार्टनर आपको मिलने वाला है जो आपके जीवन में बहुत जल्दी खुशियाँ लेकर के आने वाला है। इसी बीच जिस फील्ड में आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिस फील्ड में आप तैयारी कर रहे हैं, जिस जगह आप ट्राई कर रहे हैं, जिस जगह आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, उस फील्ड से रिलेटेड बहुत जल्दी आपको गुड न्यूज़ मिलने वाली और बहुत जल्दी आप आगे बढ़ने वाले हैं। तो बिल्कुल लोड ना लें, बिल्कुल टेंशन ना लें, रिलैक्स रहे, जीवन में आगे बढ़े। हर संभव हर वक्त वही कार्य करें जो आपको अच्छा लगता हो, जो आपको पसंद आता हो, क्योंकि देखिए जहां आप खुश होकर के इंटरेस्ट के साथ वर्क करेंगे उस वर्क में आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। बाकी बहुत अच्छा माइंड है आपका, काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस कर रहे हैं फ़िलहाल आप, इनकम के स्रोत भी आपके बढ़ रहे हैं, कुछ नया करने की कोशिश भी आपके माध्यम से की जा रही है जो सक्सेस होने वाली। क्योंकि इंसान अगर धर्म के रास्ते पर चल रहा है, ईश्वर के प्रति आस्था बनी हुई है, सच बोलता है, जीवन में कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, ईमानदारी के साथ कार्य कर रहा है, तो उसे सफलता ज़रूर मिलनी है, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई उसका बाल भी बांका नहीं कर सकता। एक चीज़ और, एक कार्ड ओपन हुआ है दोस्तों जो बता रहा है कि समय और स्थिति कभी भी बदल सकती है, इसलिए कभी भी किसी का अपमान ना करें और ना ही किसी को कमज़ोर समझें। आप शक्तिशाली हो सकते हैं, लेकिन समय से ज़्यादा शक्तिशाली कोई नहीं हो सकता। इसलिए हमेशा हमें अच्छे समय का इंतज़ार करना चाहिए। परिवार के साथ धैर्य प्यार कहलाता है और औरों के साथ धैर्य सम्मान कहलाता है। स्वयं के साथ धैर्य आत्मविश्वास कहलाता है और भगवान के साथ धैर्य आस्था कहलाती है। इसलिए हमेशा हमें धैर्य हर कंडीशन में रखना चाहिए।
संसार में कोई भी मनुष्य सर्वगुण संपन्न नहीं होता, इसलिए कुछ कमियों को नज़रअंदाज करके रिश्तों को बनाए रखें। हमेशा हमारे रिश्ते हमें मजबूत बनाने के लिए जो कमियां हैं रिश्तेदारों की या जो हमारे मेंबर्स हैं, फैमिली मेंबर्स, उन्हें हमें इग्नोर करना चाहिए। अहंकार कभी नहीं करना चाहिए। किसी को कुछ देकर क्या पता तू दे रहा है या पिछले जन्म का कर्ज चुका रहा है, ये बात आप हमेशा ध्यान रखें। ज़रूरी नहीं कि फ़िलहाल आप किसी को दान कर रहे हैं, किसी की हेल्प कर रहे हैं तो आप किसी की हेल्प कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। ऐसा हो सकता है कि पिछले पुराने जन्म में हो सकता है आपने किसी का पैसा खाया हो, हो सकता है आपके ऊपर किसी का कर्जा हो जो इस जन्म में आप चुका रहे हो। ये चीज़ अगर आप सोच करके चलोगे तो जीवन में कभी दुखी नहीं होगे। देखिए, हमारे साथ वही रिश्ते जुड़ते हैं, हमारी लेन देन उन्हीं लोगों से होती है, हमारे सब कुछ जो कंप्लीट जो कंडीशंस फिट कर रखी है ईश्वर ने, वो पिछले जन्म से कहीं ना कहीं जुड़ी हुई है। तो बस हमें ये सोच करके चलना, अगर कोई पैसे खा लेता है या नहीं दे रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, ईश्वर के ऊपर छोड़ दीजिए, थोड़ा सा धैर्य रखिए, संयम रखिए, अगर उसकी इच्छा होगी, आपकी किस्मत में होंगे तो ऑटोमेटिक आ जाएंगे। नहीं देना चाहता, नीयत खराब हुई उसकी, वो जाने, लेकिन हमारी किस्मत के, हमारी मेहनत का पैसा हमें ज़रूर मिलेगा। वहाँ से नहीं मिलेगा तो और कहीं से मिल जाएगा, लेकिन ज़रूर मिलेगा। तो हमें रिलैक्स रहना है, टेंशन फ्री रहना है। हमेशा ईश्वर पर सच्ची श्रद्धा होनी चाहिए। देने के लिए दान, लेने के लिए ज्ञान और त्यागने के लिए अभिमान सबसे उत्तम है। ये चीज़ अगर जीवन में ध्यान रखोगे तो कभी टेंशन नहीं होगा। जीवन में यदि खुश रहना है तो अधिक ध्यान उन चीज़ों पर दो जो आपके पास है, उस पर नहीं जो दूसरों के पास है। हमेशा हमारे साथ यही हो रहा है, अधिकतर सेकंड नंबर वालों के साथ तो यही होता है कि उन्हें दूसरों की थाली में घी ज़्यादा नज़र आता है। कंपैरिजन्स करते हैं हम सामने वालों से, हमारे पड़ोसी से, हमारे रिश्तेदारों से, उनके लड़के ने ये कर लिया, उन्होंने ये कर लिया, उनके पास ये। आप अपनी किस्मत पर, अपने भाग्य पर, अपने कर्मों पर ध्यान दो। आज अगर आपके कर्म अच्छे हैं, अभी भी आपके पास समय, अगर आज आपके पास कर्म अच्छे हैं तो जीवन में आप ज़रूर आगे बढ़ोगे। लेकिन अभी भी अगर आपके पास अभी भी समय नहीं है, अभी भी आपके कर्म अच्छे नहीं हैं, तो जीवन में आप कभी आगे नहीं बढ़ सकते। जीवन में आप कभी वो नहीं कर सकते जिसके लिए आपको ईश्वर ने भेजा है, है ना। तो इसलिए ईमानदारी रखें, ईमानदारी से कार्य करें, हमेशा खुश रहें और हमेशा अपने पास जो चीज़ रखी है उन चीज़ों का आपको कद्र करनी चाहिए। उन इंसानों की भी जो आपके पास है कद्र करें, क्योंकि देखिए जो चीज़ चली जाती है या कोई इंसान हमारे जीवन से चला जाएगा तो वो दोबारा लौट करके नहीं आएगा। इसलिए हमेशा हमारे पास में जो है, जो हमारी कद्र करते हैं, जो हमारे परिवार के मेंबर्स हैं, उनकी कद्र करें।
सहने वाला जब अत्याचार सहकर भी मुस्कुरा रहा है तो उस इंसान का बदला भगवान लेते हैं। ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा। आज अगर आप जीवन में दुखी हैं, आज अगर आप परेशान हैं, अत्याचार सहन कर रहे हैं, लेकिन फिर भी ईश्वर के मंदिर में जाकर के आपके चेहरे से आंसुओं के साथ मुस्कुराहट निकल रही है, तो यकीन मानिए आपको ईश्वर खुशियां ही खुशियां देगा। आपके जीवन में जो फ़िलहाल टेंशन चल रहा है वो आपके पुराने कर्मों का चल रहा है, लेकिन अब जो आप सत्य के मार्ग पर निकल गए, अब जो आप धर्म के रास्ते पर चल पड़े हैं, तो टेंशन ना लें, अब आपका समय बदलने वाला है। अब आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। समय बहरा है, उसने किसी की ना सुनी, परंतु वह अंधा नहीं है, उसने सबको देखा है, इसलिए सबको जवाब देगा, सबको फल मिलेगा। और अब हमारे कर्मों का अच्छा फल हमें मिलने वाला है, इसलिए अब हमारे जीवन में खुशियां ही खुशियां होने वाली है। तो बिल्कुल लोड ना ले, बिल्कुल टेंशन ना ले, जीवन में हमेशा आगे बढ़े और हर वो अच्छा कार्य करें जिसके लिए ईश्वर ने आपको भेजान है। इंसान कर्म करने में तो अपनी मनमानी कर सकता, लेकिन फल भोगने में नहीं। बात अपने कर्मों की ही है, दुनिया को दोषी ना मानो, क्योंकि कर्म से बढ़कर जीवन में कुछ नहीं है। इस बात का विशेष ध्यान रखो। पूरी दुनिया जीत सकते हैं संसार से और जीता हुआ हार सकते हैं अहंकार से। भागवत गीता में भी लिखा है, इंसान उतना ही बड़ा बन सकता है जितनी बड़ी वह सोच सकता है। तो आप अच्छा सोचोगे तो आपके साथ अच्छा होगा, आप अच्छा करोगे तो आपके साथ अच्छा होगा, आप अच्छा बोलोगे तो आपके साथ अच्छा होगा। लेकिन उसके लिए आपको अच्छा सोचना पड़ेगा, अच्छा बोलना पड़ेगा, अच्छा करना पड़ेगा। सब कुछ अच्छाइयों पर डिपेंड करता है, सब कुछ सोच पर डिपेंड करता है, सब कुछ पॉजिटिविटी पर डिपेंड करता है। अच्छा सोचें, अच्छा बोले दोस्तों, जितना अच्छा सोचोगे ना उतनी जल्दी आप ऊंचाइयों पर पहुंचोगे। कोशिश करो आज से कसम खा लो कि आज के बाद हम किसी के लिए नेगेटिव नहीं सोचेंगे, ना खुद के लिए, ना परिवार के लिए, ना पड़ोसी के लिए, ना समाज के लिए, ना देश के लिए, ना किसी के लिए। सबके लिए अच्छा बोलेंगे, अच्छा अच्छा करेंगे। और अगर कहीं बुराई हो भी रही है तो हम हर जगह पॉजिटिविटी ढूंढने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। छिपे अवसरों को जो लोग पहचान लेते हैं उनकी सभी दिक्कतें खत्म हो जाती है। सफलता का मूल मंत्र यही है कि अवसरों को पहचानें और उसका लाभ उठाएं। जब तक आप ये नहीं समझोगे तब तक जीवन में कुछ भी सही नहीं होना। तो कठिनाइयों के पीछे जो अवसर छिपे हैं उन्हें पहचानो।
अवसर को पहचानना होगा, उसके बाद उनका लाभ उठाना होगा। अगर जीवन में आगे बढ़ना चाहते हो तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि क्या कुछ हमें सावन महीने में ध्यान रखना चाहिए। सावन महीना चल रहा है, रुद्र मंत्रों का जप शिव भक्तों के लिए बहुत महत्व रखता है। शिव पूजा की आधारशिला ही रुद्र पूजा। रुद्र का अर्थ है शिव, कल्याणकारी और बुराई का नाश करने वाला। पूजा का अर्थ है जो पूर्णता से उत्पन्न हो, एक ऐसा कृत्य जहां हृदय से परमात्मा का सम्मान करते हैं, यानी खिले हुए मन से किए गए धर्म कर्म को ही पूजा कहते हैं। धूप बत्ती, दिया बत्ती, अगरबत्ती, चाहे देसी घी के लड्डू प्रसाद में ले आओ, चाहे देसी घी के रोज दीपक लगाओ, उसे पूजा करना नहीं कहते। पूजा करना पूरे मन से, सच्चे मन से, हृदय से पूजा करना ही पूजा करना होता है। ऐसा नहीं है कि आप बुराई करते जा रहे हो और देसी घी का दीपक और लड्डू चढ़ा रहे हो, वो पूजा मान्य नहीं होती, ठीक है। हम श्री रुद्रम के कई छंदों के जप से शिव तत्व की पूरी भव्यता से आह्वान करते हैं। मनुष्य के शांतिपूर्ण जीवन के लिए, सभी इच्छाओं को पूरी करने के लिए आपको भी भगवान रुद्र का आह्वान करना है, उनके मंत्रों का जाप करना है। मात्र इच्छा पूर्ति के लिए अलग भक्त इन मंत्रों के जाप में स्वयं को डुबो देते हैं और मन सहजता से स्थिर हो जाता है। यानी कि कुल मिलाकर भगवान रुद्र जब उग्र होते हैं भी वो प्रेमपूर्ण हैं, ठीक है, वो हमारे हृदय से सारा भय दूर कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें क्रोध के देवत्स के हिस्से के रूप में पहचान कर और स्वीकार करके हम इसके साथ अपने रिश्ते को बदल सकते हैं। क्रोध ऊर्जा का एक रूप है और रुद्र रूप भी एक ऊर्जा, एक क्रोध ही है। तो कहीं ना कहीं हमें इस रूप में जब ईश्वर खुद अपने आप को संभाल नहीं पाए तो सोचिए हम कैसे संभाल सकते हैं। उग्रता वाला रूप है ये, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको ध्यान रखना है, समझना है इस रूप के बारे में कि हमें जितना हो सके इस रूप से दूर रहना है, हमें मन में शांति रखनी है, हमें मन में आ, कहते हैं ना कि पॉजिटिविटी लानी है, हमें मन में जितना हो सके विनम्रता रखनी है, ममता रखनी है, हमें मन में भय हटा देना है जीवन से, लालच को हटा देना, ईमानदारी से हमें कार्य करना, ठीक है। चलिए देखिए अब हम बात कर लेते हैं अगले चौबीस घंटों में आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है और क्या कुछ इम्पोर्टेंट होने वाला है आपकी लाइफ में, सब कुछ समझ लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो कैसे क्या जीवन में खास होने वाला, बस इन चीज़ों का आप अगर ध्यान रखेंगे तो जीवन में कभी कोई दिक्कत नहीं आनी। देखिए सबसे पहले तो आपका कोई खास कार्य होने वाला है, मन प्रफुल्लित रहेगा, भविष्य संबंधी किसी योजना पर विचार विमर्श होगा, और परिवार में उचित व्यवस्था आपको बनाकर रखनी है। मनमुटाव की स्थिति रह सकती है। कुछ लोग जलन के कारण आपके कार्य में विघ्न डालने की प्रक्रिया भी कर सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा सावधान रहना है। फिलहाल जो है समस्याएं सुलझाने के लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है। कई महत्वपूर्ण फैसले भविष्य के लिए फ़ायदेमंद रहेंगे। आर्थिक मामलों में बहुत ही सोच विचार कर निर्णय लेने की ज़रूरत है। अपने गुस्से और आवेश जैसी नकारात्मक आदतों पर आप काबू रखें। अति आत्मविश्वास आपके लिए नुकसानदायक रह सकता है। अपनी किसी लापरवाही से आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। भाग्यवर्धक समय आपको मिल रहा है। घर और व्यवसाय दोनों जगह के लिए उचित सामंजस्य बना करके रखें। किसी भी परिवर्तन की स्थिति को लेकर के घबराएं नहीं। सिर्फ इस समय अपनी दो कमियों पर नियंत्रण रखें, गुस्सा और जिद्दी स्वभाव। इस समय इनकम में कमी और खर्चों की अधिकता से मन परेशान रह सकता है, लेकिन अगर योजनाएं बना करके काम करोगे तो सकारात्मक परिणाम जरूर मिलेंगे। सप्ताह भाग्य जो है लाभदायक उपलब्धियां देने वाला है। सिर्फ आपको अपने कार्यों के हर पहलू पर विचार करके उस पर काम करने की ज़रूरत है। लाभ के नए मार्ग आपको मिलने वाले हैं। आर्थिक स्थिति पहले से मजबूत होती हुई दिखाई दे रही है। दिखावे की प्रवृत्ति पर अंकुश लगाएं, अपने कार्यों के प्रति एकाग्रचित रहें और सफल होने के लिए भी दूसरों को खुश रखने के चक्कर में अपना समय खराब ना करें। ठीक है, तो वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।